नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Abhishek Pundir. 17 सितंबर की तारीख को दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री ArvindKejriwal ने अविस्मरणीय बना दिया है, क्योंकि आज उन्होंने अपनी जगह नाम का ऐलान कर दिया है आतिशी सिंह के नाम का। आतिशी सिंह अब दिल्ली की नई मुख्यमंत्री बनेंगे। ArvindKejriwal इस्तीफा देंगे राज्यपाल को साढ़े चार बजे, उसके बाद आज ही दावा पेश करेंगे सरकार बनाने का। लेकिन जैसे ही आतिशी सिंह का नाम सामने आया, वैसे ही राजनीतिक हलकों में मानो भूचाल सा आ गया। बीजेपी एक तरफ अलग परेशान है और स्वाति मालीवाल जो पिछले दिनों आम आदमी पार्टी की तरफ खिलाफत कर चुकी हैं, वो अलग परेशान है। आतिशी सिंह के नाम का जैसे ही ऐलान हुआ, तभी स्वाति मालीवाल की तरफ से एक ट्वीट किया गया। ट्वीट किया गया, उसमें कुछ शब्द भी लिखे गए और एक वीडियो भी जारी किया गया जिसमें उनकी मां आतंकी अफजल गुरु की पैरवी करती हुई नजर आ रही। पहले आपको दिखाते हैं कि स्वाति मालीवाल ने अपने ट्वीट में क्या कुछ लिखा। स्वाति मालीवाल लिखती हैं, दिल्ली के लिए आज बहुत दुखद दिन है। आज दिल्ली की मुख्यमंत्री एक ऐसी महिला को बनाया जा रहा है जिनके परिवार ने आतंकवादी अफजल गुरु को फांसी से बचाने की लंबी लड़ाई लड़ी। उनके माता-पिता ने आतंकी अफजल गुरु को बचाने के लिए माननीय राष्ट्रपति को दया याचिकाएं लिखी। उनके हिसाब से अफजल गुरु निर्दोष था और उसको राजनीतिक साजिश के तहत फंसाया गया था। वैसे तो आतिशी मार्लेना सिर्फ Dummy CM है, फिर भी ये मुद्दा देश की सुरक्षा से जुड़ा हुआ है। भगवान दिल्ली की रक्षा करे। मतलब अब दिल्ली गलत हाथों में है, इस तरीके का संदेश स्वाति मालीवाल की तरफ से देने की कोशिश की गई है। साथ ही आपको बता दूं कि जिस तरीके से स्वाति मालीवाल ने Dummy CM शब्द का इस्तेमाल किया है, इस तरीके का शब्द मीडिया में पिछले कई दिनों से चल रहा है, क्योंकि एक कठपुतली की तरह, ArvindKejriwal की कठपुतली की तरह आतिशी सिंह काम करने वाली हैं, क्योंकि जिस तरीके से सोनिया गांधी कभी सुपर पीएम हुआ करती थी, उसी तरीके से ArvindKejriwal भी दिल्ली के सुपर सीएम ही रहेंगे। ArvindKejriwal ने इस संदेश से दिल्ली वासियों के दिलों में यह संदेश पहुंचाने की कोशिश की है कि मैं निर्दोष था, मैं निर्दोष हूं और अगर मैं निर्दोष हूं तभी आप मुझे वोट दीजिएगा। इस तरीके की बातें ArvindKejriwal की तरफ से कही गई है। लेकिन जिस तरीके से स्वाति मालीवाल ने अब पास्ट जो आतिशी सिंह का है उसे अब उधेड़ने की कोशिश की है, उससे कहीं ना कहीं यह तो साफ जाहिर होता है कि स्वाति मालीवाल बिल्कुल भी खुश नहीं है कि आतिशी सिंह मुख्यमंत्री का पद संभाले। इतनी बड़ी जिम्मेदारियां उन्हें दी गई। हालांकि वो आतिशी सिंह इससे पहले से लगातार काम करती आई हैं दिल्ली में। इससे पहले वो मनीष सिसोदिया की सलाहकार भी दो साल तक रह चुकी हैं। आठ जून उन्नीस सौ इक्यासी को इनका जन्म हुआ। माता का नाम तृप्ता शायद तृप्ता सिंह है, जिनके बारे में स्वाति मालीवाल की तरफ से ये ट्वीट किया गया। हालांकि आपको ये भी बता दूं कि लोकसभा चुनाव 2019 का गौतम गंभीर के सामने आतिशी सिंह लड़ चुकी हैं, लेकिन सफलता नहीं मिली थी। लेकिन आज वो दिल्ली की मुख्यमंत्री, दिल्ली की नई मुख्यमंत्री बन जाएंगी, तीसरी महिला मुख्यमंत्री बनेंगी। पहले सुषमा स्वराज, उसके बाद शीला दीक्षित और तीसरी महिला मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेंगी आतिशी सिंह। तो जिस तरीके से स्वाति मालीवाल ने अब पास्ट को उधेड़ा है और कहा है कि आतंकियों की पैरवी ये परिवार करता आया है और ऐसे हाथों में दिल्ली सौंप दी गई, उस पर क्या है आपकी राय, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। नमस्कार।